So the question is, a particle is moving in a straight line such that its velocity is increasing at 5 meter per second per meter, 5 meter per second per meter. बस यहाँ पर आपसे खेल खेला गया है। अगर आपने ये समझ लिया था तो क्वेश्चन आराम से हो जाता, अदरवाइज ये क्वेश्चन नहीं बनेगा। The acceleration of the particle at a point where its velocity is 20 meter per second. तो आपको एक्सेलरेशन बताना है कब, जब पार्टिकल वेलोसिटी कितनी हो जाए आपकी 20 मीटर पर सेकेंड। अब यहाँ पर जो समझने वाली बात है बस वो ये है, है ना, ये है आपको। तो उसने क्या बोला है कि जो वेलोसिटी है वो इंक्रीज हो रही है 5 मीटर पर सेकेंड पर मीटर, यानी एक मीटर में 5 मीटर पर सेकेंड स्पीड बढ़ाई जा रही है। तो भैया ये तो रेट हो गया ना, पर का मतलब क्या होता है, जहां पर आप पर समझ लेते हैं वहां पर रेट आ जाता है। क्या आ जाता है, रेट। जैसे नॉर्मली 5 मीटर पर सेकेंड, तो एक सेकेंड में 5 मीटर बढ़ रहा है, है ना। तो रेट को हम कैसे दिखाते हैं बेटा, डिफरेंशिएशन से। हम डिफरेंशिएशन क्यों पढ़ते हैं, ताकि हमें किसी भी चीज़ की रेट मालूम पड़े। और रेट को क्या डिफरेंशिएशन होता है, D Y by D X, यानी इसका दूसरा मीनिंग क्या है, rate of y with respect to x, यही तो पढ़ते हैं ना, rate of y with respect to x. तो आपसे पूछा है ये क्या दे रखा है आपको, स्पीड, और ये दे रखा है आपको लेंथ, या फिर मीटर में क्या होता है, डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट। यानी ये जो आपको दिया रखा है ना 5, ये दे रखा है आपको D divide by D X, ये दे रखा है आपको 5, ध्यान से देख लीजिए, है ना, 5 मीटर पर सेकेंड पर मीटर। तो स्पीड की रेट दे रखी है विथ रेस्पेक्ट टू डिस्प्लेसमेंट, तो डी बाई डी एक्स आपको 5 दे रखा है। बात समझ में आ गई, ठीक है, ज़्यादा दिक्कत लेने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर डी बाई डी एक्स आ चुका है, मुझे एक्सेलरेशन का ऐसा फॉर्मूला चाहिए जिसमें डी बाई डी एक्स आता हो। तो एक फॉर्मूला है भैया हमारे पास v d v by d x, है कि नहीं। डी बाई डी टी तो हम तब लगाते हैं जब वेलोसिटी ये जो है टाइम के रेस्पेक्ट में दी जाती है ना। तो वेलोसिटी कितना दे रखा है आपको 20, और डी बाई डी एक्स कितना दे रखा है 5, 20 इंटू 5 कितना हो जाएगा आपका 100 metre per second square. That is your answer, ठीक है।